हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel technical India SMMK में। सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे UP Scholarship के बारे में। जी हाँ दोस्तों, UP Scholarship से संबंधित सभी छात्रों के लिए बहुत बड़ी अपडेट है, यानी कि आज 10 मार्च को जो डेटा है वो Lock किया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, आप लोगों ने सही सुना। तो आज की इस वीडियो में कंप्लीट डिटेल में इसी के बारे में बात करेंगे, आपको बताएंगे कौन सा डेटा आज Lock होने वाला है और किस डेट तक पेमेंट आने वाला है, यानी कि ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो UP Scholarship डिपार्टमेंट की तरफ से जारी किया गया था उसी के अकॉर्डिंग मैं आपको बताने वाला हूँ। तो इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है। अगर आप लोगों ने UP Scholarship का फॉर्म फिल किया है और आप लोग अपने फॉर्म वेरिफिकेशन का और UP Scholarship के अमाउंट का वेट कर रहे हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप लोग चैनल पे न्यू हैं तो इस आइकन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लिए और इस बेल आइकन को दबा लिए। उससे फायदा ये होगा नेक्स्ट टाइम जब भी हम वीडियोस अपलोड करेंगे तो आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगी सबसे पहले। सो फ्रेंड्स, चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो गाइस देखिए, यहाँ पर मैं आपको बिल्कुल ऑफिशियल नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंग बताने वाला हूँ, यानी कि ये मैं अपनी तरफ से नहीं बता रहा, जो यूपी UP Scholarship डिपार्टमेंट ने नोटिफिकेशन जारी किया था उसी के अकॉर्डिंग मैं आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले आपको सिंपली करना क्या है, आपको अपना क्रोम ब्राउजर ओपन करना है और वहाँ पे आपको सर्च कर लेना है सरकारी जॉब फाइन डॉट कॉम। इसका जो डायरेक्ट लिंक है वो मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन दे दूंगा, आप लोग वहाँ से भी जा सकते हैं और डायरेक्ट क्रोम ब्राउजर पर भी सर्च कर सकते हैं सरकारी जॉब फाइन डॉट कॉम। उसके बाद आपको यहाँ पे सिंपली नीचे आना है, आपको यहाँ पे चेक UP Scholarship Status 2022-23 पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आप एक न्यू पेज पे आ जाएंगे जहाँ पे आप लोग 7 से 8 लिंक्स देख सकते हैं। यहाँ पे आप लोग UP Scholarship का pre matric, post matric and post matric other than inter का जो स्टेटस है वो देख सकते हैं। प्लस यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो मैं आपको दिखाने वाला हूँ, यानी कि जो scholarship की Official Website पर नोटिफिकेशन जारी किया गया था उसी के अकॉर्डिंग मैं आपको बताने वाला हूँ। तो यहाँ पे आपको सिंपली नीचे आना है और आपको यहाँ पे Official Website के आगे जो क्लिक here लिखा है आपको सिंपली उस पर क्लिक कर देना है। अब हम scholarship की Official Website पर आ चुके हैं। अब आपको यहाँ पे सिंपली नीचे आना है। अब यहाँ पर आप लोग लेटेस्ट न्यूज़ के नीचे देख सकते हैं जो नोटिफिकेशंस हैं वो आ रहे हैं, ठीक है। अब आपको यहाँ पे लेटेस्ट नोटिफिकेशन डाउनलोड कर लेना है। Post matric scholarship and master data revise time table 12 दिसंबर 2022, यानी कि जो सबसे लास्ट में नोटिफिकेशन आया था उसको हमें डाउनलोड कर लेना है। हमने सिंपली उस पर क्लिक करा और यहाँ पर हमने उसे डाउनलोड पर क्लिक कर, कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पे जो हमारा नोटिफिकेशन है वो डाउनलोड हो चुका है। यहाँ पर मैंने सिंपली से ओपन कर लिया है, ठीक है। अब यहाँ पर आप लोग सबसे पहले डेट देख सकते हैं जो कि 12 दिसंबर 2022 को जारी किया गया था UP Scholarship डिपार्टमेंट की तरफ से, ठीक है। अब यहाँ पे आपको सिंपली नीचे आना है, जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं वो मैं आपको यहाँ पर दिखाने वाला हूँ, ठीक है, जो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो जैसे ही आप यहाँ पर नीचे आएंगे 5 नंबर पेज पर, ठीक है, यहाँ पे हम 5 नंबर के पेज पर आ चुके हैं, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए 19 नंबर का पॉइंट आप लोग पढ़ सकते हैं, क्या लिखा है इसमें, जनपदीय छात्रवृत्ति स्वीकृति समिति द्वारा संदेहास्पद एवं अवशेष शुद्ध डेटा के संबंध में निर्णय लिया जाना, यानी कि जो शुद्ध डेटा है, जो करेक्ट डेटा है, जो बिल्कुल करेक्ट है, उस पे जो डिसीजन लिया जाना है, अपात्र छात्रों की छात्रवृत्ति तथा शुल्क प्रतिपूर्ति स्वीकृति कराना तथा जनपद स्तरीय विभागीय अधिकारी के डिजिटल सिग्नेचर से लॉक किया जाना, ठीक है। यानी कि जनपद स्तरीय विभागीय अधिकारी डी डब्ल्यू ओ ऑफिसर के सिग्नेचर से लॉक जो डेटा है उसको लॉक किया जाना, उसकी जो डेट है आपकी वो 17 फरवरी 2023 से 10 मार्च 2023 तक थी, ठीक है। यानी कि आज वो लास्ट डेट है, आज जो है Final Data lock कर दिया जाएगा। और उसके बाद यहाँ पे आप लोग पढ़ सकते हैं 20 नंबर का पॉइंट, जनपद स्तरीय विभागीय अधिकारी के डिजिटल सिग्नेचर से लॉक डेटा के आधार पर एनआईसी की राज्य इकाई से मांग सृजित कराना 15 मार्च 2023 तक। यानी कि जिन छात्रों के फॉर्म अभी तक वेरीफाई नहीं हुए थे उनके लिए ये अपडेट है कि जो आज है वो डेटा लॉक किया जाएगा और डेटा जब लॉक हो जाएगा उन इस, उस डेटा के बेस पर, यानी जिन छात्रों को डेटा लॉक हुआ है उन स्टूडेंट्स की मांग सृजित कराना एनआईसी लखनऊ से, वो है 15 मार्च 2023 तक, ठीक है। 15 मार्च 2023 तक वो जो डेटा है वो फॉरवर्ड किया जाएगा, उससे मांग सृजित कराई जाएगी और जो पेमेंट है वो मंगाया जाएगा। और 21 नंबर का पॉइंट जो है, जनपद स्तरीय विभागीय अधिकारी के डिजिटल सिग्नेचर से लॉक डेटा के आधार पर कोषागार के ई पेमेंट के तहत पीएफएमएस प्रणाली के माध्यम से छात्र छात्राओं के आधार लिंक बैंक खातों में धनराशि अंतरित किया जाना 20 मार्च 2023 तक, यानी 20 मार्च तक पेमेंट आ जाएगा। इसमें एक दो दिन का आगे पीछे हो सकता है, मगर ये डेट्स हैं जो मैंने आपको ऑफिशियली नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंग आपको बताई है, तो इससे आप लोग आइडिया लगा सकते हैं जो आपका पेमेंट है वो बहुत जल्दी अब आने वाला है, क्योंकि आज डेटा लॉक हो जाएगा। 15 तारीख तक जो है वो मांग सृजित करा के पेमेंट भी अप्रूव करा लिया जाएगा और उसके बाद 20 मार्च 25 मार्च तक का जो आपका पेमेंट है वो आपके बैंक अकाउंट में क्रेडिट कर दिया जाएगा। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट ये है लगातार अपना स्टेटस चेक करते रहिए और अगर कोई भी अपडेट है, कोई भी क्वेश्चन है तो आप लोग इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, ट्विटर पे हमसे पूछ सकते हैं। लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। प्लस comment section में कमेंट्स करके जरूर बताइएगा कि आपका फॉर्म पेंडिंग है, वेरीफाई हो गया या फिर सस्पेक्ट है। सो गाइस आज की इस वीडियो में इतना ही, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दीजिएगा। Thank you friends, have a nice day.